शुरू करते हैं दोस्तों आज की इनोवेटिव न्यूज़ सीरीज। आज की सीरीज में आप देखेंगे कि कैसे हैदराबाद के एक स्टार्टअप ने रेडार एब्जॉर्प्शन वाला कुछ मटेरियल तैयार कर दिया है। हमारे डिफेंस फोर्सेस के लिए तो गेम चेंजर ये साबित होगा फ्यूचर में। कामिकाज़ा ड्रोन से चाइना इतना ज़्यादा डर गया कि इन्होंने अपनी पूरी जो Z T Q light weight tank की फ्लीट थी ना, यहाँ पर लोहे लगाने स्टार्ट कर दिए, छत पे, बाजू में, इंजन में, सब जगह पे। उनको लग रहा है कि कहीं भारत इन पर अटैक करना ना स्टार्ट करते, स्पेशली इनके वीक पॉइंट्स पर। भारत की वंदे भारत स्लीपर वर्जन से बहुत बड़ी अपडेट आई है। फाइनली रूट डिसाइड हो चुका है, पहला रूट कहां पर दौड़ेगी ये ट्रेन, कितना फेयर होगा और क्या-क्या फीचर्स होंगे, आगे हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। काफ़ी इंटरेस्टिंग ये है। भारत का एक और डिफेंस सिस्टम अब ड्रोन फायर्ड अनमैन्ड मैनपैड्स तैयार कर रहा है, जो कि बहुत खतरनाक होने वाला है। अब अमेरिका ने भारत को कोसना स्टार्ट कर दिया है। ये कह रहे हैं कि हम रशिया को नंबर टू सप्लायर बन चुके हैं फॉर रेस्ट्रिक्टेड टेक्नोलॉजी और पहला नंबर पर चाइना है। चाइना को तो वो रोक नहीं सकते, लेकिन अब भारत पर ज़्यादा प्रेशर डालने लग चुके हैं। और फाइनली देखेंगे कि कैसे इंडियन एयरफोर्स का सुखोई थर्टी एम के आई ये और भी ज़्यादा खतरनाक बनता जा रहा है। भारत ने अब एक नया गेम चेंजर Missile इसमें अटैच कर दिया है। सो काफ़ी इंटरेस्टिंग आज की सीरीज होगी, इसलिए प्लीज़ आप एंड तक देखिएगा। और साथ में अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमको सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा, क्योंकि आप तक ऐसी मज़ेदार धमाकेदार सीरीज हम आप तक हर दिन लेकर आते हैं। बढ़ते हैं हमारी पहली खबर की तरफ से, जो हैदराबाद के स्टार्टअप की तरफ से आ रही है। इसका नाम है advance system laboratory A S L lab, और इसने तैयार कर दिया है काफ़ी significant breakthrough composite material technology. बताया जा रहा है कि ये एक नया फैब्रिकेशन सिस्टम इन्होंने पूरा का पूरा डेवलप किया है, जहां पर लो डेंसिटी का फैब्रिकेशन डेवलप करके इंसुलेशन कैपेबिलिटी डेवलप कर ली है और माइक्रोवेव एब्जॉर्प्शन ब्रॉडबैंड टेक्नोलॉजी से इसको पूरा फ्यूज कर दिया जाता है। अब सबसे खतरनाक इसका फीचर यह है कि कोई भी रडार इसको जल्दी पकड़ ही नहीं पाएगा। अगर हमने इसको हमारे फ्यूचर के एयरक्राफ्ट में लगाना स्टार्ट कर दिया, हमारे एयरक्राफ्ट बहुत ज़्यादा स्टेल्थी बन जाएंगे। फीचर्स की बात करें तो इन्होंने देखा कि ये तो बहुत ही हाई इंसुलेशन भी प्रोवाइड करता है, काफ़ी एक्सट्रीम टेम्परेचर्स में भी ये ऑपरेट कर सकता है बहुत ही इजीली। और सबसे फेनोमिनल अचीवमेंट अभी तक देखी गई है तो वो है लो डेंसिटी। इतना ज़्यादा मजबूत होने के बावजूद भी इसका स्ट्रक्चरल रिजिडिटी इतना मजबूत है कि वेट इसका काफ़ी सिग्निफिकेंटली लोअर निकल कर आया है। और साथ ही में इसकी मटेरियल हैंडलिंग प्रॉपर्टी भी बहुत ईजी है, cutting, grinding, everything is very easy. So वाकई में हमारे फ्यूचर के फिफ्थ जनरेशन फाइटर जेट के लिए ये नया इनोवेशन गेम चेंजर साबित होने वाला है। हमारी अगली खबर चाइना के टैंक से आ रही है। आपको बता दें कि इन्होंने भारत के बॉर्डर पर अब Z T E Q fifteen light weight tanks की फौज खड़ी कर दी है, लेकिन सबसे इंटरेस्टिंग बात है कि इन्होंने अब केज लाइक ग्रिल्स लगाना स्टार्ट कर दिया है पूरे कवर देने के लिए, front, side, top, rear of the vehicles everywhere, क्योंकि इनको पता है कि भारत के पास कामिकाजा ड्रोन्स है और जो तबाही ये मचा सकता है वाकई में इनके टैंक्स को डिस्ट्रॉय कर सकता है, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा वीक पॉइंट्स रहते हैं किसी भी टैंक के। सो इन्हीं सब रीजंस को देखकर प्रोटेक्शन के लिए इन्होंने अब लोहे के ऐसे जाली लगाना स्टार्ट कर दिया है। वैसे तो चाइनीज़ इंजीनियर्स को भी पता है कि ये ज़्यादा मिटिगेट नहीं कर पाएंगे, लेकिन काफ़ी हद तक मिटिगेट करने के लिए अटैक्स को इन्होंने ये मापदंड को अपनाया है। हालांकि डिज़ाइन अभी तक पूरी तरह से टेस्टेड नहीं है कि ये कितना ज़्यादा इफेक्टिव होगा। तो वहीं दूसरी तरफ इंडिया ने तो सिग्निफिकेंट प्रोक्योरमेंट कर लिया है of kamikaze drones and loitering munition. In fact loitering munition को लेकर तो भारत इतना ज़्यादा सीरियस है कि हम तो फॉरेन मेड लॉइटरिंग म्यूनिशन को भी प्रोक्योर करने पर ज़्यादा फोकस कर रहे हैं, सो दैट स्ट्राइकिंग कैपेबिलिटी हमारी और भी ज़्यादा एक्यूरेट की जा सके। आपको बता दें जिस तरह से भारत ने अपना रिसेंटली लाइटवेट टैंक डेवलप किया है ना, लगभग उसी तरह का ZTQ-15 ये चाइना ने डेवलप किया था, क्योंकि हेवियर टैंक्स हाई ऑल्टीट्यूड पे नहीं जा पा रहे थे, तो इन्होंने एज एन ऑल्टरनेटिव के तहत इस नए टैंक को जन्म दिया। सो वाकई में भारत की बढ़ती कामिकाजा ड्रोन फ्लीट से साफ-साफ चाइना का खौफ देखा जा सकता है। हमारी अगली खबर वंदे भारत स्लीपर वर्जन की तरफ से आ रही है। फाइनली एक बहुत बड़ी खुशखबरी आई है, यहाँ पर रूट अनाउंस कर दिया गया है। मोस्ट प्रोबेबली अब इसको मुंबई और दिल्ली के बीच में दौड़ाया जाएगा। फेयर की बात करें तो राजधानी के कंपेयर में इसका फेयर 15 टू 20% ज़्यादा होगा। और अब ये क्यों होगा मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले तो यहाँ पर कंफर्ट और ज़्यादा बढ़ा दिया गया है। बताया जा रहा है कि एक्स्ट्रा कुशनिंग प्रोवाइड की गई है बर्थ में। लैडर्स को, सीढ़ियों को पूरी तरह से रीडिज़ाइन कर दिया गया है। सेफ्टी पर बहुत ज़्यादा फोकस है। फायर स्टैंडर्ड्स को मीट करते हुए यहाँ पर काफ़ी एडवांस बफर क्रैश जोन्स भी प्रोवाइड किए हैं। क्लीनलीनेस को भी बहुत ही ज़्यादा फोकस किया है। इनफैक्ट अंदर का जो वातावरण है, बैक्टीरिया वो सबको भी कंट्रोल करने के लिए सिस्टम है। एम्यूनिटीज़ भी वर्ल्ड क्लास रखी गई है। Public announcement, visual information, display panels, modular pantry सब कुछ दी गई है। लाइटिंग का भी बहुत अच्छा बंदोबस्त है। साउंड प्रूफिंग पर अब काफ़ी अच्छा ध्यान दिया गया है। यहाँ पर कुछ कंफर्टेबल राइड प्रोवाइड कराने के लिए इंसुलेशन मटेरियल्स का भी यूज़ किया गया है और गैंगवेज को भी पूरी तरह से सील रखा गया है to avoid dust and noise. और हमको भूलना नहीं चाहिए कि इसमें ऑटोमेटिक गेट्स भी लगाए गए हैं जो कि सेफ्टी और एफिशिएंसी को और ज़्यादा बढ़ा देती है। सो इन्हीं सब रीजंस के चलते लग रहा है कि थोड़ा सा प्रीमियम प्राइस पे करना पड़ेगा, लगभग 10 से 20% ज़्यादा। बढ़ते हमारी अगली खबर की तरफ से जो बेंगलुरु बेस्ड स्टार्टअप की तरफ से आ रही है। इसका नाम है जुलू डिफेंस सिस्टम। हाल ही में इन्होंने एक कटिंग एज डेवलपमेंट करके दिखा दी है। एक वेपन तैयार किया है जिसका नाम है वॉल्यूम 35। ये एक वेपनाइज्ड अनमैन्ड एरियल सिस्टम है, UAS प्लेटफॉर्म पर आधारित है। गेम चेंजर साबित हो सकता है हमारी एयर डिफेंस इंडस्ट्री के लिए, क्योंकि ये केपेबल है किसी भी Missile को कैरी कर कर ले जाने के लिए। हमारा ऑपरेटर भारत के किसी भी कोने पर बैठ सकता है और ये जो सिस्टम है ना अनमैन्ड एरियल सिस्टम, ये मिसाइलों को ले जाकर किसी भी एयरक्राफ्ट पर मार गिरा सकता है। सो बेसिकली ये shoulder fired anti aircraft missile को ले जाएगा। इस पूरे सिस्टम को बनाया ही इसी तरह से गया है कि ये किसी भी लो फ्लाइंग एनिमी एयरक्राफ्ट हो या फिर हेलीकॉप्टर, ड्रोन्स, किसी भी टारगेट को ये बहुत ही ईजीली से मार गिरा सकता है। फ्लेक्सिबिलिटी की बात करें तो बताया जा रहा है कि ये काफ़ी ज़्यादा कॉस्ट इफेक्टिव भी है और मॉड्यूलर डिज़ाइन का यूज़ करने की वजह से आगे चलकर अगर हम इसको मेंटेनेंस या अपग्रेड भी करते हैं, बहुत ही ईजीली हम ये सारा कर सकते हैं। इनफैक्ट आगे चलकर ये भी बताया गया है कि हम इसको लॉजिस्टिक पर्पस के लिए भी बहुत ही इफेक्टिवली यूज़ कर सकते हैं। सो ये एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। बढ़ते अगली खबर की तरफ से तो अमेरिका और यूरोप अब भारत को क्रिटिसाइज करने लग चुका है। इनका कहना है कि दरअसल भारत अब नंबर दो का सप्लायर बन चुका है रशिया के लिए फॉर रेस्ट्रिक्टेड टेक्नोलॉजी। हम इलीगली इनको ये भेजते जा रहे हैं। अकॉर्डिंग टू सम research इनका मानना है कि हमने अप्रैल और मई के महीने में ही 60 मिलियन डॉलर्स के microchips, circuits, machining tools Russia को एक्सपोर्ट किए हैं और जुलाई में तो हमने हद पार कर दी 95 मिलियन डॉलर्स के ये सारी चीज़ हमने इलीगली रशिया को बेचे हैं, जो कि इनका कहना है कि रशिया यूक्रेन वॉर को फ्यूल करता जा रहा है और रशिया को मदद कर रहा है। हालाँकि नंबर वन स्पॉट पर चीन है। सो अब देखने लायक होगा कि भारत की तरफ से यहाँ पर क्या प्रतिक्रिया निकल कर आती है। फाइनली हमारी आखिरी खबर आ रही है इंडियन एयरफोर्स के सुखोई थर्टी एम के आई को और भी ज़्यादा खतरनाक और भी ज़्यादा पावरफुल धमाकेदार बना दिया गया है, क्योंकि आपको बता दें कि पूरे दुनिया में ये इकलौता ऐसा फाइटर है जो कि केपेबल है 2.5 टन की mark three supersonic cruise missile BrahMos को कैरी करने के लिए। इसकी रेंज है 450 किलोमीटर्स की, लेकिन अब इंडियन एयरफोर्स ने प्लान किया है कि हम ब्रह्मोस एनजी वेरिएंट को अटैच कर देंगे, जो कि इस Missile से थोड़ी छोटी होगी लेकिन स्पीड बहुत ज़्यादा फास्ट होगी। मार्क थ्री नहीं, मार्क 3.5 होगी। आगे चलकर फिर हम एक और निर्भय A L C M missile भी अटैच कर देंगे। इसकी रेंज सुनकर तो आप कांप उठोगे, 1000 किलोमीटर, जो कि लॉन्गेस्ट रेंज एवर Missile हम अटैच करेंगे on any Sukhoi thirty M K fleet. So वाकई में अगर इन सभी हथियारों के साथ अगर हमने कुछ कॉस्ट इफेक्टिव अंदाज में कॉम्पोजिट मटेरियल्स को भी लगाना स्टार्ट कर दिया तो इनको कुछ हद तक हम स्टेल्थी बना सकते हैं। ज़्यादा तो नहीं, लेकिन ये काफ़ी हद तक रेडार एब्जॉर्ब कर सकते हैं। सो इन्हें एटलीस्ट हम 4 से 4.5 जनरेशन का एयरक्राफ्ट भी बना सकते हैं। सो ये आइडिया भी इंडियन एयरफोर्स को एक्सप्लोर करना चाहिए। सो ये थी हमारी आज की न्यूज़ सीरीज़। आई होप कि आपको ये सीरीज़ पसंद आई हो और अगर हाँ तो प्लीज़ हमको एक लाइक करना मत भूलिएगा, आपका ऐसा ही अमेजिंग सपोर्ट प्रोवाइड कराते रहने के लिए।